हेलो दोस्तों, मैं हूं Rishabh Chatterjee और आज के इस वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं boAt Airdopes 141 versus the Boult Audio Airbass FX1 TWS। तो इन दोनों में से कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा उसका कंपैरिजन करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। And दोनों ही प्रोडक्ट्स का लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड ऑल्सो मैंने दोनों का ही detailed review and unboxing video भी बनाया है, अगर आप वो भी चेकआउट करना चाहते हो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले स्टार्ट करेंगे डिजाइन से। तो आप देखेंगे डिजाइन दोनों का थोड़ा सा अलग टाइप है। इसका अगर मैं बोलूं ये है boAt Airdopes 141, इसका अगर आप केस देखेंगे कुछ ऐसे खुलता है, ठीक है, ऊपर से खुलता है। वेयर अगर हम देखें बोल्ट ऑडियो का, यह है बोल्ट ऑडियो का TWS एंड इनका देखिए ऐसे खुलता है। तो पहले तो डिजाइन के मामले में, केस के डिजाइन के मामले में थोड़ा सा अलग है। दोनों ही कॉम्पैक्ट है तो पॉकेट में आराम से आप रख सकते हैं एंड दिखने में भी अच्छा ही है दोनों। एक चीज आप और एक चीज नोटिस करेंगे केस में कि बोट का जो है इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर 4 मिलता है, तो आपको बैटरी लाइफ समझ में आता है कितना लेफ्ट आउट है। On the other hand Boult में खाली एक ही आपको एक छोटा सा एलईडी मिलता है, ठीक है, तो वो डिफरेंस हो गया है। कंफर्ट की बात करें तो दोनों ही कंफर्टेबल है, दोनों में ही इन ईयर स्टाइल TWS मिलता है, तो that is good, no issues there. Finishing की बात करूं दोस्तों तो अगर मैं बात करूं जो TWS का फिनिशिंग है, इसमें आपको जो बोल्ट ऑडियो FX1 है इसमें आपको ग्लॉसी टाइप फिनिश मिलता है। On the other hand boAt वाले में हमको थोड़ा सा मैट टाइप फिनिश मिलता है, बट मैं बोलूंगा बिल्ड एंड डिजाइन के मामले में दोनों ही बढ़िया है दोस्तों। थोड़ा सा फिनिशिंग डिफरेंट डिफरेंट है बट ओवरऑल दोनों बढ़िया है। कंफर्ट में भी नो इश्यूज, दोनों ही प्रॉपरली फिट होता है, गिरता नहीं है। साउंड, ओके, साउंड के बारे में बात करेंगे तो दोनों में ही AAC का सपोर्ट है दोस्तों, बट अगर मैं बोलूँ बेस के मामले में ओवरऑल थोड़ा सा अगर आपको बेसीनेस ज़्यादा पसंद है तो फिर definitely the Boult Audio FX1 is better. मतलब डिफरेंस फील होता है, जो बेस आपको आ, फील होगा ना जो सॉन्ग में डूम डूम डूम, वो वाला बेस आपको डेफिनेटली इसमें ज़्यादा बेटर फील होगा। तो अगर मैं बोलूँ इसका बेस इधर है तो इसका बेस इधर है, इतना ज़्यादा डिफरेंस हो। डेफिनेटली अगर आपको बेस पसंद है तो फिर FX1 is better. अगर आपको बेस उतना पसंद नहीं है तो फिर क्लैरिटी के मामले में boAt Airdopes 141 भी अच्छा है। क्लैरिटी दोनों का ही अच्छा है, बट क्योंकि इसमें बेस आपको थोड़ा ज़्यादा एनहांस्ड वो थम्पी बेस मिलता है, मेरे हिसाब से मेरे को बेस ज़्यादा पसंद रहता है, तो FX1 is better in terms of sound.
माइक के बारे में बात करें तो डेफिनेटली माइक में भी दोस्तों एफ एक्स वन का क्लैरिटी थोड़ा सा ज्यादा बेटर है कंपेयर टू 141। अगर आप माइक सैंपल सुनना चाहते हैं तो दोनों का ही जो अनबॉक्सिंग रिव्यू वीडियो में बताया उसमें माइक सैंपल भी आपको मिल जाएगा, तो आप एक बार सुनेंगे तो उसमें आइडिया मिल जाएगा। बट मैंने दोनों को कंपेयर किया है side by side and definitely मुझे एफ एक्स वन का माइक ज्यादा क्लियर लगा। लेटेंसी, ओके, दोनों ही कंपनी लेटेंसी के मामले में कुछ भी मतलब, अ, हाईलाइट नहीं करती कि कोई गेमिंग के लिए है, गेमर्स मोड है, लो लेटेंसी, ऐसा कुछ भी हाईलाइट नहीं है। बट एफ एक्स वन का लेटेंसी थोड़ा सा ज़्यादा कम, कम है कंपेयर टू द 141। तो अगर आप गेमिंग खेलना चाहेंगे तो इसमें थोड़ा सा ज़्यादा बेटर एक्सपीरियंस रहेगा। बैटरी लाइफ, बैटरी लाइफ के मामले में boAt Airdopes 141 is better. इसका 42 आवर्स क्लेम्ड है, वेराज एफ एक्स वन का 32 आवर्स क्लेम्ड है। अभी क्लेम से कम ही चलेगा दोस्तों दोनों ही, but still comparison wise 141 आपका ज्यादा चलेगा। चार्जिंग की बात करें तो दोनों में ही आपको टाइप सी चार्जिंग मिल जाता है, which is good, plus fast charge का भी सपोर्ट मिल जाता है। वाटर रेजिस्टेंस की बात करें तो 141 is I P X four resistant, whereas F X one is I P X five resistant. तो ये थोड़ा सा एफ एक्स वन बेटर है। प्राइसिंग के बारे में बात करें तो अभी जब ये बना रहा हूँ वीडियो, प्राइसिंग थोड़ा सा वेरी हो सकता है, तो जब भी, भी आप देख रहे हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, आप क्लिक करेंगे तो एग्जैक्ट प्राइसिंग मिल जाएगा। बट अभी जब ये वीडियो बना रहा हूं मैं, 141 का प्राइस है 1299 एंड बोल्ट एफ एक्स वन का प्राइस है 1499। तो अराउंड 300 रुपीज डिफरेंस है। तो कंफ्यूजन हो जाता है, बोट का बढ़िया है कि बोल्ट ऑडियो का, यह है बोट, यह है बोल्ट ऑडियो, तो कौन सा ब-, बढ़िया है। तो दोस्तों I have a clear cut winner है इस कंपैरिजन का। आपको एक चॉइस क्लियरली बता दूंगा, which is, by the way video अगर अभी तक अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। जरूर कमेंट सेक्शन में बताना आपको ये वीडियो यूजफुल लगा कि नहीं। Okay, coming to the final question, which is the best. दोस्तों आप कंपैरिजन एक एक क्राइटेरिया हमने देखा, अभी तक आपको ऑलमोस्ट आइडिया मिल ही गया होगा। तो clear cut winner is the Boult Audio F X one. दोस्तों क्यों 200 रुपीज जो आपको एक्स्ट्रा, अभी जब ये बना रहा हूं मैं वीडियो, जो 200 रुपीज एक्स्ट्रा उसमें क्या मिल रहा है? बेटर साउंड, जिनको बेस पसंद है वो जो, जो थम्पिंग एक्सपीरियंस है वो अच्छा मिल रहा है एफ एक्स वन में। फिर माइक की बात करें, अगर आप कॉल्स लेना चाहते हैं तो माइक का क्लैरिटी भी बेटर है एंड गेमर्स के लिए भी लेटेंसी आपको थोड़ा कम मिल जाता है compare to the 141 and I P X five भी रेजिस्टेंट है, वाटर रेजिस्टेंट। तो ओवरऑल क्लियर कट विनर दोस्तों Boult Audio FX1। Product का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो का थोड़ा सा भी यूजफुल लगा तो एक लाइक जरूर कर देना। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। And जैसे कि ये बोला, दोनों ही प्रोडक्ट्स का अगर आप डिटेल्ड रिव्यू एंड अनबॉक्सिंग देखना चाहते हो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। आज के लिए इतना था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.